ये तीन मेडिसिन का जो कॉम्बिनेशन बताया है मैंने, ये पेन किलर के रूप में आप यूज कर सकते हैं, जब भी दर्द हो तब ले सकते हैं। जो आप मैंने आपको कॉम्बिनेशन बताया वो आप लेंगे तो आपकी समस्या हमेशा के लिए ठीक होने वाली है। आज के इस वीडियो में आप सभी को एक ऐसी मेडिसिन के बारे में, एक ऐसी बीमारी के बारे में बताऊंगा जिससे काफ़ी सारे ऐसे मरीज़ हैं जो परेशान हैं। आपने देखा होगा अक्सर लोगों को जब भी वो बेड से उठते हैं सुबह सुबह मॉर्निंग में तो उनको एड़ियों में दर्द होता है। कई ऐसे मरीज़ होते हैं, कई ऐसे फीमेल्स महिलाएं होती हैं स्पेशली जिनको एड़ियों में दर्द होने की शिकायत रहती है। तो आज का वीडियो अगर आप पूरा देख लें, और ये वीडियो जो मैं आपको बता रहा हूँ ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है, इसमें कई सारी ऐसी रिसर्च बेस्ड मेडिसिन है जो आपको इस परेशानी से राहत दे सकती हैं, हमेशा के लिए इस परेशानी को ठीक कर सकती हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखेंगे और लाइक ज़रूर करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट जानकारी कोई नहीं देता है आप सभी को, पैसे लेकर के आप जो जानकारी लेते हैं हो सकता है वो कम्प्लीटली जानकारी आपको प्रोवाइड नहीं हो पा रही हो या नहीं मिल पा रही हो। इसलिए मैं आपसे निवेदन करूंगा कि ये जो फ्री ऑफ कॉस्ट जानकारी है ये आप सभी लोगों तक शेयर करें, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो जब भी आपको हील पेन होता है, यानी कि जब भी आपको एड़ियों में दर्द होता है, और ज़्यादातर महिलाएं बहुत ज़्यादा इससे परेशान होती हैं, बहुत ज़्यादा ग्रसित होती हैं, तो जब भी ये समस्या आपको होती है, इसे हमारे लैंग्वेज में ओस्टियोफाइट्स कहते हैं और इसके अलावा इसे हम कैलकेनियल स्पर भी कहते हैं, इसके अलावा इसे हम हील स्पर भी कहते हैं और इसे हम प्लांटर स्पर भी कहते हैं। तो जब भी आपको एड़ी में दर्द होता है तो उसके पीछे कारण समझिएगा, क्योंकि कारण आपको कोई नहीं बताएगा और मेडिसिन आप जाएंगे ले लेंगे लेकिन रिलीफ नहीं मिलेगा तो आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होगी रिपीट में। इसलिए कारण समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कारण अगर समझ लेते हैं आप तो आपकी आधी बीमारी आप खुद ठीक कर सकते हैं और आधी बीमारी हम आपकी ठीक कर देंगे, तो मतलब कि आपको हंड्रेड परसेंट रिलीफ मिल गया, राइट। तो इसलिए आपको कारण समझना ज़रूरी है। इसे हम क्या कहते हैं, ओस्टियोफाइट्स कहते हैं या फिर इसे हम हील स्पर या कैल्केनियल स्पर कहते हैं, और अगर अदर नाम से जाने तो प्लांटर स्पर कहते हैं। तो ये होता क्या है बेसिकली ये समझिएगा। हमारी हड्डियां अलग-अलग प्रकार की मिनरल्स डिपोजिशन करती हैं और इसी प्रकार से हमारी हड्डियों में कैल्शियम का डिपोजिशन सबसे ज़्यादा होता है। तो कैल्शियम और विटामिन डी थ्री जब डिपोजिशन होता है तो हमारी हड्डियों को मजबूत होने के लिए एक बैकअप मिलता है, हमारी हड्डियां मजबूत हो जाती हैं, राइट। लेकिन जब कैल्शियम ज़्यादा डिपोजिशन हो जाता है तो उसकी वजह से हमारी हड्डियां बढ़ भी जाती हैं। अब हमारी हील है, यानी कि जो हमारी एड़ी की हड्डी है, उस हड्डी के नीचे वाली हड्डी में, जिसे हम कैल्केनियस कहते हैं या कैल्केनियल कहते हैं, उस हड्डी में सबसे नीचे एक प्लांटर फासिया अटैच होता है। आप ये जो देख रहे हैं ये प्लांटर फासिया होता है और ये जो हड्डी है आपकी, ये इसे हम कहते हैं कैल्केनियल बोन, राइट। तो ये जो कैल्केनियल बोन है, इस बोन में जब एक छोटा सा हड्डी का पार्ट बढ़ जाए या एक नुकीला सा पार्ट निकल आए, इसे हम कहते हैं कैल्केनियल स्पर, राइट, या हील स्पर। तो ये क्यों निकला? क्योंकि हो सकता है वहाँ पर जो आपका कैल्शियम है वो डिपोजिशन ज़्यादा हुआ हो, उसकी वजह से हो सकता है। और इसके अलावा और कौन से कौन से कारण होते हैं जिसकी वजह से ये जो कैल्केनियल स्पर है या जो हील स्पर है वो आपको देखने को मिल रहा है। तो इसकी वजह से जब ये, ये जो हमारी नुकीली हिस्सा है वो बाहर की तरफ निकलता है, यानी नीचे की तरफ जो बढ़ता है धीरे धीरे, तो जब भी वो ज़मीन से टच होगा तो आपको पेन होगा। जब भी आपको ये परेशानी होगी तो ये टच होगा और आपको परेशान करेगा, राइट। तो आप जैसे ही सुबह सुबह बेड से उठते हैं, जब भी आप जाग के चलने की कोशिश करते हो तो ये परेशानी आपको होती है, और जब थोड़ा-थोड़ा आप चल लेते हैं तो आपको आराम मिलना स्टार्ट हो जाता है, राइट। ये सिम्टम्स उस मरीज के होते हैं। तो यहाँ पर जो स्पर है उसे ठीक करने के लिए कौन सी कौन सी मेडिसिन आपको लेनी है वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जब भी आपको स्पर होता है उसके कारण जो है वो हो सकता है कि ओवरवेट होने की वजह से हो, यानी कि जिन मरीजों का वज़न ज़्यादा होता है उनमें ये समस्या हो सकती है। अगर किसी का वज़न बहुत ज़्यादा ओवरवेट है वो, तो उसमें ज़्यादा प्रेशर पड़ने की वजह से, ज़्यादा उसको स्ट्रेस होने की वजह से ये दिक्कत होती है, राइट। इसके अलावा डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम की वजह से ये दिक्कत होती है, राइट। तो ये समस्या आपको इनके कारण हो सकती है। इसके अलावा ये किस में हो सकती है, जो ट्रैफिक पुलिस हमारे मैन होते हैं उनमें हो सकती है, क्योंकि वो उनका खड़े होने का ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन होता है, राइट। तो उनमें हो सकती है। एथलीट्स हैं उनमें हो सकता है। इसके अलावा जो इल फिटिंग शूज़ है या फुटवियर है उनमें भी हो सकता है। जो फिटिंग वाले शूज़ या जो प्रॉपर शूज़ नहीं पहनते हैं उनमें, या जो फुटवियर जिनका है वो इल फिटिंग है, सही फिटिंग का नहीं है, तो उनमें भी ये दिक्कत कई बार देखने को मिलती है। इसके अलावा जिन मरीज़ों का वज़न ज़्यादा है, वो मैंने आपको बताया, वज़न ज़्यादा है, ट्रैफिक पुलिस वाले जिनका जो खड़ा होने का टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा है, एथलीट्स हैं या स्पोर्ट्समैन हैं, क्योंकि उनकी जो ये नीचे वाली बोन है वो ज़्यादा यूज होती है, उसकी वजह से भी ये हो सकता है। तो ये कुछ कारण हैं और या ऐसे लोग हैं जिनको ये हो सकती है, राइट। अब मेडिसिन की बात करें तो मेडिसिन वाले पार्ट में आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, क्योंकि ये इसकी जो मेडिसिन है वो स्पेसिफिक मेडिसिन आपको मैं बताने वाला हूँ। Calcarea fluor, calcarea fluor best medicine इसके लिए है। अगर आपको ये सिक्स एक्स पोटेंसी में मिल जाए तो आपको छः टैबलेट सुबह, छः टैबलेट दोपहर, छः टैबलेट आपको शाम को लेनी है। जिन भी लोगों को, जिन भी मरीजों को हड्डी बढ़ने की समस्या है, वो मरीज यानी कि जिनको एड़ियों में दर्द होने की समस्या है, वो मरीज इस मेडिसिन को लें और उनकी हड्डी की समस्या चुटकियों में ठीक होने वाली है, हमेशा के लिए वो बीमारी आपकी ठीक हो सकती है। कैलकेरिया फ्लोर आपको लेनी है, सिक्स एक्स पोटेंसी में आपको लेनी है, छः टैबलेट सुबह, छः टैबलेट दोपहर, छः टैबलेट शाम को आपको लेनी है। इसके अलावा अगर किसी मरीज को ज़्यादा दर्द होता है, ज़्यादा पेन होता है, तो उस मरीज को कैमोमिला का मदर टिंचर और इसके अलावा बेलाडोना का मदर टिंचर और उसको कोलोसिंथ का मदर टिंचर, ये होम्योपैथी का पेन किलर है। एज ए पेन किलर बहुत फास्ट रिलीफ ये देता है आपको। अगर किसी भी मरीज को सीवियर पेन होता है, उसको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो उस मरीज को हम ये तीनों मेडिसिन मिला के, कौन सी कौन सी, एक है कैमोमिला, दूसरा है कोलोसिंथ और तीसरा है बेलाडोना, ये तीनों मेडिसिन क्यों मदर टिंचर फॉर्म में आपको लेनी है और ये तीनों दवाइयाँ आपको मिक्स कर लेनी है बराबर क्वांटिटी में। और इन तीनों मेडिसिन को जब मिक्स कर लेंगे तो आपके पास एक, एक कॉम्बिनेशन बन जाएगा और इस कॉम्बिनेशन में से 20 से 30 बूंदें आप दिन में तीन बार, सुबह, दोपहर एंड शाम को आधे कप पानी के साथ ले सकते हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी और ये मेडिसिन जैसे ही लेंगे आप तो आपको रिलीफ आना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर चोट की वजह से किसी को प्रॉब्लम है, कई बार ये ट्रोमा की वजह से भी दिक्कतें हो जाती हैं, तो अगर ट्रोमा की वजह से किसी को ये दिक्कत है तो उसमें अर्निका मोन्टाना 200 पोटेंसी में दिन में दो बार सुबह एंड शाम को दो दो ड्रॉप्स आप लेंगे और ये बाकी की मेडिसिन कैलकेरिया फ्लोर और इसके साथ में जो आप मैंने आपको कॉम्बिनेशन बताया वो आप लेंगे तो आपकी समस्या हमेशा के लिए ठीक होने वाली है। और आपको हील की जो प्रॉब्लम है, हील स्पर की जो प्रॉब्लम है, वो हड्डी गल के अपने आप ठीक हो जाएगी और इस मेडिसिन से बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। ये तीन मेडिसिन का जो कॉम्बिनेशन बताया है मैंने, ये पेन किलर के रूप में आप यूज कर सकते हैं, जब भी दर्द हो तब ले सकते हैं और लंबे समय तक इसे यूज करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि दर्द कम हो जाएगा तो आप इसे बंद कर सकते हैं। बाकी की जो मेडिसिन है ये आपको दो महीने डेढ़ महीने तक लेने की ज़रूरत पड़ सकती है और ये जैसे जैसे रिलीफ मिल जाए, दो तीन महीने में रिलीफ मिल जाए तो आप इसे बंद कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आप बहुत कुछ आ, सीखे होंगे। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें। फिर मिलते हैं इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।